श्चोतन्मदा विल विलोल कपोल मूल मत्त भ्रमद भ्रमरनाद विवृद्ध कोपम ऐरावताबमिभमुद्धत मापतन्तं दृष्ट्वा भयं भवति नो भवदाश्रितानाम्। एकदम जीवन में निर्भयता को प्राप्त करने के लिए और जग को निर्भय बनाने के लिए, सब सांसारिक संकटों से छूटने के लिए ऐसे श्लोकों का उच्चारण किया जाता है, पाठ किया जाता है, तो बड़े-बड़े भय भी समाप्त हो जाते हैं। आज कितना भय फैला हुआ है देश के अंदर, आर्थिक संकट का भय। एक जगह कभी आप इकट्ठे नहीं होते होंगे, एक घर के अंदर भला पुरुष लोग कब इकट्ठे हो सकते हैं? तो सब लोग आजकल परिवार में इकट्ठे हो रहे हैं, तो संकट का कोरोना का भय सता रहा है। तो ऐसे भयों से मुक्ति पाने के लिए आचार्य मानतुंग स्वामी क्या कहते हैं? श्चोतन मदा विल विलोल कपोल मूल मत्त भ्रमद भ्रमरनाद विवृद्ध कोपम। अलग अलग करके एकदम शुद्ध पढ़िए, जल्दी मत पढ़ने की कोशिश कीजिए। जब आपके मुंह पर सही उच्चारण बैठ जाएगा तो आप जल्दी भी पढ़ेंगे तो एकदम शुद्ध उच्चारण होगा। ऐरावता भमि भमुद्धत मा पतंतम दृष्ट्वा भयम भवति नो भवदाश्रितानाम। ये भक्तामर स्तोत्र यूट्यूब के ऊपर भी अपलोड किया जा रहा है। आप कभी भी किसी भी टाइम अपने भक्तामर स्तोत्र के उच्चारण को शुद्ध कर सकते हैं, क्योंकि व्याकरण के सारे नियम छंद रचना के साथ लागू होते हैं। छंद में वर्ण, मात्रा, शब्दों का ध्यान रखना होता है, किस लाइन के अंदर कितने शब्द होने चाहिए, कितनी मात्रा होनी चाहिए, और उसके साथ व्याकरण की शुद्धि हो, उसके साथ अलंकार भी लगा हो, तो व्याकरण, छंद, अलंकार और कोश, इन चारों चीज़ों को कहते हैं वांग्मय। पूज्य ज्ञानमती माता जी अपने शिष्यों को शुरू से उनकी जड़ को मजबूत करने के लिए हम लोगों को, चाहे इनके पुराने शिष्य रहे चाहे हम लोग हैं, इन सबको शुरू से जड़ मजबूत करने के लिए इन चारों चीज़ों को पढ़ाती थी। आज भी हम संघ के अंदर सबको उसी क्रम से अध्ययन कराते हैं कि सबसे पहले आप व्याकरण शुद्ध कीजिए। एक व्याकरण कातंत्र रूपमाला व्याकरण के पठन को ही अपनी नींव बनाई ज्ञानमती माता जी ने। कल आपने माधोराजपुरा के एक भक्त से सुना था, जयपुर के अंदर केवल आचार्य देशभूषण महाराज की आज्ञा से एक <clears throat> पंडित जी दामोदर जी शास्त्री ने इनको कातंत्र रूपमाला पढ़ाया। वे दस पांच सूत्र पढ़ाते थे, लेकिन ज्ञानमती माता जी तो ऐसी थी, छुल्लिका वीरमती जी की अवस्था में चालीस चालीस पचास पचास साठ साठ सूत्र अपने आप याद करके सुना देती और महीने डेढ़ महीने के अंदर उन्होंने वो व्याकरण जो तीन तीन साल में लोग पूरी नहीं कर पाते उसको पढ़ लिया और अपनी जड़ को इतनी मजबूत बना लिया कि सबसे पहले सहस्त्र नाम के एक हजार आठ मंत्र बनाए। सहस्त्र नाम से एक एक भगवान के नाम निकाल करके चतुर्थी विभक्ति लगा करके और सहस्त्र नाम मंत्रों से अपनी लेखनी का शुभारंभ किया। तो आज षटखंडागम की टीका तक पहुंच करके आज पंचम काल में भी उन्होंने महासती सुलोचना जैसी आरिका के अंग ज्ञान के अंश को धारण करके एक महान आदर्श प्रस्तुत किया <clears throat> कि आरिकाएं भी उसमें लिखा है कि एकादशांग भ्रज जाता सारिकापि सुलोचना, ग्यारह अंगों की धारी आरिका सुलोचना भगवान की समोसरण में थी। आज अंग का ज्ञान पूर्व का ज्ञान नहीं है, लेकिन उनके अंश का ज्ञान है। जो ग्रंथ हमें प्राप्त हुए उनका ज्ञान प्राप्त करके सातवीं शताब्दी के बाद आज बारह तेरह सौ साल के बाद आचार्य वीरसेन स्वामी की धौला टीका रचने के बाद किसी एक आरिका ने, Ganini Gyanmati Mataji ने षटखंडागम पर लेखनी चलाई और लगभग पैंतीस सौ पेजों में सोलहों पुस्तक की संस्कृत टीका लिखी, जिसके हिंदी करने का मुझे भी सौभाग्य प्राप्त हुआ। ऐसी ज्ञानमती माता जी का ज्ञान, मेरा मतलब है कि मूल को उन्होंने जड़ को संस्कृत के ज्ञान से मजबूत किया। तो बंधुओं, उतनी संस्कृत नहीं पढ़ सकते, लेकिन कम से कम जो संस्कृत के श्लोक पढ़ें उनकी भी यदि शुद्धि रहती है एक एक शब्द की, तो आपका अर्थ प्रतिभासित होगा और आपके कर्मों की निर्जरा असंख्यात गुण श्रेणी हो जाएगी। अरे मानतुंग स्वामी ने उस समय कोई लिखा थोड़े था। कल माता जी कह रही थी, अरे कारागार में बेड़ियों में जकड़े, तालों में बंद मानतुंग के सामने कहाँ तो कागज आता, कहाँ लेखनी पेन आता। तो उन्होंने तो मन के अंदर भगवान का ध्यान किया और ये स्तोत्र के शब्द उन्होंने उच्चारित किए और उच्चारित करते ही उनके जो हैं उन शब्दों ने इतना कमाल दिखाया, इतना चमत्कार दिखाया कि बेड़ियों से स्वयं मुक्त हो गए। उन शब्दों का चमत्कार, ऐसे शब्द हमें और आपको भी पढ़ना है, क्योंकि कर्मों की बेड़ियों में हम भी अनादिकाल से जकड़े हैं और रोग तो शरीर के अंदर कितने सारे आ जाते हैं। पाँच करोड़ अड़सठ लाख निन्यानबे हजार पाँच सौ चौरासी रोग शास्त्रों में लिखे हैं।
तो उन रोगों में से एक, दो, चार, दस रोग हो सकते हैं। उन रोगों से, भय से, रोगों के भय से मुक्ति दिलाने के लिए ये श्लोक है। तो क्या कहते हैं कि हे जिनेंद्र भगवान, भवदाश्रितानाम, आपकी आश्रित जो प्राणी हैं, जो मनुष्य हैं, उनके भय कैसे दूर होते हैं? कौन कौन सा भय आता है? तो काश चोतन मदा विल विलोल कपोल मूल मत्तम भ्रमद भ्रमर नाद विवृद्ध कोपम। चोतन एकदम टपक रहा है, चू रहा है, जिनके चेहरे से मद जल और उससे मलिन। और क्या कहा कि चंचल गालों के मूल भाग में पागल होकर के भ्रमर भ्रमर नाद मत्तम भ्रमद, मत्त हो गए भौरे। और हाथी के मुखमंडल पर जो मंडरा रहे हैं, इससे हाथी को क्या बड़ा गुस्सा आ रहा है। देखो, अपने चेहरे पर अगर मक्खियां भिनभिनाने लगती हैं तो हटाते हैं उसको, हाथ से हटाते हैं और भगाते हैं और झुंझलाहट आ जाती। तो हाथी भी ऐसे भ्रमणों के घूमने के कारण बहुत ही क्रोधित हो जाता है। ऐसे भौरों के शब्दों से बढ़ गया है क्रोध जिसका, ऐसे ऐरावता, ऐसे ऐरावत हाथी की तरह से उद्दंड आपतंतम सामने आते हुए हाथी को भी देख करके, इवम माने हाथी को, दृष्टा माने देख करके, भयम नो भवती, भय भी नहीं होता, क्योंकि भगवान का नाम अपने हृदय के अंदर है। तो समझो मानतुंग स्वामी ने कहा हो, होगा, हे राजन मैं तेरे से क्या डरूं, जब मदोन्मत्त हाथी भी हमारा बिगाड़ नहीं कर सकता, सामने आ रहा है, एकदम मुझे कुचल करके मारने वाला है, लेकिन मैं आपके नाम को, आपके नाम मंत्र को हृदय में धारण करता हूँ, वह हाथी भी एकदम स्तंभित हो जाता है, रुक जाता है, प्रहार नहीं करता है, उसका भय मेरे हृदय से भाग जाता है। तो बंधुओं, ऐसे श्लोकों को पढ़ने से ही एक बार मन के अंदर वीरता जागृत होती है कि हम तो किसी से नहीं डरेंगे। इस लोक भय, परलोक भय, अत्राण भय, आकस्मिक भय, सात प्रकार के भय हैं। रोगों का भय कम नहीं है, मरण का भय कम नहीं है। लोग सोचते हैं मृत्यु सामने मंडरा रही है, लेकिन नहीं, आप यदि धर्म कर रहे हैं, भगवान का नाम जप रहे हैं, परिवार के अंदर किसी तरह की अशांति ना होने देना, परस्पर में सोचो कि बहुत दिन में इकट्ठे हुए, एक बात आपने कही, एक बात दूसरे ने कही, झगड़ा हो जाता है। नहीं, बड़ों का कर्तव्य है, बच्चों का कर्तव्य है कि हम एक दूसरे की बातों को आराम से सुने और प्रेम की अधिकता करें और भगवान के नाम को अपने मन के अंदर स्मरण रखें, गुरु के नाम को स्मरण रखें, धैर्य का परिचय दें। एक नीतिकार ने कहा, यत्र धर्मस्य साम्राज्यम प्रेमाधिक्यम च दृश्यते तदग्रहे तोष पीयूषम सफलाश्च मनोरथा। कितनी बढ़िया सूक्ति है, सब लोग लिख लीजिए। यत्र धर्मस्य साम्राज्यम, जिस घर के अंदर धर्म का साम्राज्य है, अर्थात पग पग पर देवशास्त्र गुरु का स्मरण कराया जा रहा है, किया जा रहा है। प्रेमाधिक्यम च दृश्यते, एक दूसरे में प्रेम है, प्रेम की अधिकता है, और प्रेम की नदियां जहां जल चल रही हैं, बह रही हैं, प्रेम की ज्योति जहां जल रही है, तो तदग्रहे तोष पीयूषम, उस घर के अंदर संतोष की अमृत की धारा समझो बह रही है। सौभाग्य समझ लीजिए, जो अच्छे लोग होते हैं दोषों में भी गुण देखते हैं, जो बुरे लोग होते हैं, जो दुर्जन लोग होते हैं, अच्छे में भी गुणों में भी दोष देखते हैं। तो हमें क्या बनना है? हंस बनना है, बगला नहीं बनना है जो कीड़े ही खाता है, हंस बनना है, मान सरोवर का हंस। तो ऐसे भगवान के नाम को रटेंगे तो आपके घर के अंदर धर्म का साम्राज्य आ जाएगा। आपको किसी से लड़ना भिड़ना नहीं है, ईर्ष्या की भावना नहीं रखनी है, बदला लेने की भावनाएं नहीं रखनी है, एक दूसरे को अच्छी शिक्षाएं देना है। घर में बैठे हैं आप, अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर डालिए कि सवेरे सवेरे आपको छः बजे पारस चैनल देखना है, भगवान का अभिषेक देखना है, भक्तामर सुनना है, ज्ञानमती माता जी से जिनवाणी के शब्द सुनना है। देखो कितना आपने पुण्य का अर्जन कर लिया। और जिन लोगों ने देखा, आपकी बात मानी, उनके पुण्य का भी कमीशन आपको लग गया। ये बातें हैं। मानतुंगाचार्य की बात को ध्यान में रखना कि हे प्रभु, जो मनुष्य आपकी शरण ले लेते हैं उन्हें मदोन्मत्त हाथी भी नहीं डरा सकता। तो ये छोटे मोटे रोग क्यों डराए?